फिल्म देखने जाते समय मुझे बिल्कुल एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि फिल्म राइटिंग के मामले में एक अच्छे क्राफ्ट की एक्जामपल हो सकती है मुझे लगा था कि टॉयलेट एक प्रेम कथा की तरह ही पैड मैन भी दो गंटे की एक सरकारी एड फिल्म होगी लेकिन इस बार फिल्म की राइटिंग ने मुझे परभावित किया है और जो लोग फिल्म लेखन में रूची रखते हैं उन्हें ये वे रिव्यू अन्तक देखना चाहिए उन्हें इसमें बहतर स्क्रीन राइटिंग के काफी टिप्स मिलेंगे चाहे ये एक परफेक्ट फिल्म नहीं है लेकिन स्टोरी ग्राफ और क्रेक्टर ग्राफ के मामले में इस फिल्म में काफी कुछ सीखने को मिलेगा फिल्म में अक्षे कुमार बने हैं लक्षमी का चोहान और पैडमेन उनकी पतनी गायतरी के रूल में है राधिका आप्टे और उनकी प्रेमी का और साथी के रूल में है सोनम कपूर फिल्म का आइडिया है ट्विंकल खन्ना का और फिल्म लिखी है आर बालकी और सवार नंद किरकरे ने डायरेक्शन भी आर बालकी का है अगर कहानी की बात करें पैड मैन की कहानी औरतों के मासिक धर्म महावारी, पिरियड्स, चम्ज आप जो भी नाम ले लीजिए उसके उपर आधारित है और जिसे मजाक में लड़के फाइव डे टेस्ट मैच कहते हैं और कुछ लोगों को मैंने इसे नो एंट्री डे भी कहते सुना है फिल्म की कहानी देखने में बहुत सिंपल लगती है एक छोटे से गाउं में एक हस्बेंड इसलिए परिशान हो जाता है कि पिरियड्स में उसकी वाइफ को घर के बाहर सोना पड़ता है किचन में जाने और उसकी मन पसंद चीजें जैसे के अचार खाने पर बैन लग जाता है और सबसे बुरी बात उसे अपने बॉडि के सबसे सेंसिटिव हिस्से पर गंदे कपड़े का इस्तेमाल करना पड़ता है जब उसे पता चलता है कि ये गंदा कपड़ा औरतों के लिए जानलेवा भी साबित हो सकता है तो वो पैड लेकर आता है लेकिन एक मामूली वैल्डिंग मेकैनिक होने की वज़े से उसकी पतनी कहती है कि अगर वो इतने महंगे पैड अपनी पतनी अपनी बेहनों के लिए खरीता रहा तो एक दिन खाने के लाले पड़ जाएंगे उसी से शुरू होती है उसकी सस्ता पैड बनाने की जिद लेकिन इस कोशिश में उसकी पतनी बेहने मा और पूरा गाउं तक साथ नहीं देते बलकि उसे बच्चलन कहके गाउं से बाहर निकाल दिया जाता है उसकी पतनी उसे छोड़ कर चली जाती है फिर कैसे वे पैड ब मैंने शुरू में कहा कहानी देखने में बिलकुल सिंपल लगती है लेकिन जिस नजरिये से मैंने इसकी कहानी को देखा है तो उसमें मुझे कई सारे लेर्स नजर आते हैं पुबलिसिटी के हिसाब से ये सैनेटरी पैड की एड लगती है लेकिन असल में कहानी एक हस्बें तो पती अपनी पूरी जिंदगी अपनी पतनी की खुशियों सुरक्षा और हेल्थ के लिए लगा देता है जैसे कि आप सब जानते हैं ये कहानी साउथ के एक ग्रामीन अरुनाचलम मुरुगनम की असल जिंदगी पर आधारित है जिसने पैड बनाने की एक मशीन इजाद की थी तो उसे हिसाब से इस कहानी की पहली लेयर जो है वो पती पतनी के रिलेशन्स पर है दूसरी लेयर है टैबूज की जिस पर कोई सवाल नहीं करता खासकर पीरियर्ट जैसे मुद्दे पर इसे युरतों बात कहके मर्दों को इस से दूर रखा जाता है पीरियर्ट से जुढी शर्म आरतों के लिए मौत से भी बड़ी बिमारी शर्म को माना जाता है periods की तकलीफ को समझने की बाद तो दूर दाग लगने के डर से औरत tension में जीती है तीसरी layer है बदलाव की और बदलाव लाने के लिए समस्याओं की जड़ को समझने की समाजिक समस्याओं के लिए हम अक्सर समस्याओं का तुरंत इलाज करने की कोशिश करते हैं लेकिन समस्याओं की जड़ ढूंड कर उनका permanent हल करने के बारे में नहीं सोचते इस तरह लक्षमी भी फिल्म के पहले हाफ में पैड बनाने की कोशिश करता रहता है लेकिन दूसरे हाफ में उसे समझ आता है कि समस्या पैड नहीं पैड बनाने वाली मशीन है तो फिर वे पैड बनाने वाली सस्ती मनशीन बनाता है लेकिन ये लेर होने के बावजूद पैड में समस्या की एक जड़ तो पकड़ती है लेकिन मूल जड़ नहीं पकड़ती वे पिरियेड में हाइजीन का हल सस्ता पैड तो दे देता है लेकिन film periods के प्रती लोगों की मांसिकता को बदलने में silent रहती है एक जगे पर लक्षमी का डायलोग है कि रीती रिवाज बेवकुफों के लिए होते हैं वो वहाँ पे जो मांसिक धर्म से period से जुड़े रीती रिवाज हैं उनके बारे में बात कर रहे हैं और परी के पापा भी कहते हैं कि औरतों की समस्याओं को मर्द अपने अंदर की औरत को जगा कर ही समझ सकता है लेकिन ये जो दोनों ही बाते हैं कई ना कई पैड पैड और पैड पैड की मशीन पैड मैन इस सारे चक्कर में कई ना कई ये बाते दबके रह जाती हैं चौती लेयर है पैडमेन, कॉपरेटिव सोसाइटीज और रूरल बेस्ड स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के जरिए मेन सोशल इशुज को हल करने का रास्ता बताती है। इस तरहें जहां गाउं के गरीब लोगों को रोजगार मिलता है, वहीं समाजिक समस्याओं का हल भी निकलता है। उनने बहुत सी हिंदी फिल्मों में एरपोर्ट पर लवर्ज को फाइनली मिलते देखा है। शायद बॉलिवुड की पहली फिल्म है जहां पर क्लाइमेक्स से पहले एरपोर्ट पर लवर्ज का ब्रेक अप होता है और वो भी प्यार से। चटी लेयर भाषा की है पैडमेन ये इस्टेबलिश करती है कि अगर आप में कुछ करने की इच्छा हो तो भाषा आपके लिए कभी बादा नहीं बन सकती। अर नाचलम मोर्ग नाथम साउथ इंडियन थे और स्कूल ड्राप आउट थे वहीं फिल्म का हीरो लक्षमी कांथ भी हिंदी भाषी है और उसे यूएन में अपने अंदाज की इंगलिश जिसे वे पिंगलिश कहता है बोलते होए दिखाया गया है तो जो लोग ये समझते हैं कि वो ग्रामीन है उनको इंगलिश नहीं आती है तो वो आगे नहीं बढ़ सकते हैं कहीं न कहीं ये इस मानसिक्ता पर भी चोट करती है फिल्म लक्षमी को एक तरकी करते हुए दिखाती है अपनी ही भाषा में काम करते हुए तो ये एक अपने आपने इंपॉर्टन ल वाले चुनावी बजट को ही चमकाने का काम करने में सरकार का साथ देते हुए लगती है डारेक्टर आर बाल की एड गुरू रहे हैं जो टाटाटी को जागो रे और आइडिया को वाक एंड टॉक के समाजिक मुदों से जोड़ कर बेचने के सफल एड कैम्पेंग चला जाग रुकता फैलाने के लिए ये एक अच्छा माधियम हो सकता है लेकिन इसके बाजारू पहलू के प्रती सचेत रहना होगा बावजूद इसके फिल्म सरकार के डिजिटल इंडिया के हवा निकाल देती है और बताती है कि चाहे छोटे से छोटे गाउं को डिजिटल कर दिया जाए लेकिन जब तक एजूकेशन और बेसिक स्किल डिवेल्पेंट नहीं होगा रोजगार की फैसिल्टिस नहीं होंगी तब तक डिजिटल इंडिया कुछ नहीं कर सकता इसके साथ ही फिल्म इनोवेशन को मोटा मुनाफ़ा कमाने का हथ्यार बनाने की बजाए आम लोगों के वेलफेर के लिए यूज करने पर जोर देती है फिल्म एक बहुत दिल्चस्प सीन है अक्षे कमार बहुत ही कारगर बहुत ही हरफन मौलाग मकैनिक हैं लेकिन वो जब सब कुछ लुट जाता है उनका तो एक घर पे जाके वो स्वीपर की नौकरी करने लग जाते हैं और वो लगातार इस कोशिश में रहते हैं ये ढूंडते रहते हैं कि कैसे उनको पता चले कि एक अच्छा पैड कैसे बना सकते हैं तो अक्षे कुमार हैरान रह जाते हैं कि कैसे कंप्यूटर से ये सारे इंफ्रमिशन निकल सकती है लेकिन वो खुद उतना पड़े लिखे नहीं होते उतनी समझ नहीं होती तो कई न कई है कि अगर डिस्टिल इंडिया बन भी जाए तो जब तक बेसिक ने ग्रामीन पतनी का रोल अच्छी तरह से परदे पर उतारा है वहीं अर्बन वूमन के रूप में सुनम कपूर का छोटा सा रोल कहानी में ताजगी लाता है सपोर्टिंग कलाकार ओवर एक्टिंग करते हुए नजर आते हैं डारेक्शन की बात करें तो जैसे मैंने बात पर लेके जाते हैं जहां पर लगता है कि अभी लक्षमी की सारी समस्याओं का हल हो जाएगा बजाए इसके वो दोबारा एक बड़ी मुसीबत में फस जाता है अगली बार फिर ऐसा ही लगता है फिर दोबारा वो एक बड़ी मुसीबत में फस जाता है यानि कि जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है crisis पे crisis और भी गहरा होता जाता है और interval आते तक वो curve जो है बिल्कुल ऐसी बनती है कि आप कहानी में पुरी तरह से रम जाते हैं और इसी तरह से character है जो लक्षमी का character है वो उसके अलग अलग पहलू निकल के सामने आते हैं वो कैसे एक साधारन mechanic से एक superhero बनता है वो पूरा graph इसमें देखने को मिलता है तो इसे हिसाब से जो कहानी लिखी गई है और जिस तरह से उसको परदे पर present किया गया है दोनों के लिए ही कहानी के film के writers और directors बदाई के पातर है और अगर cinematography और background music की बात करें कि तो दोनों ही कहानी को suitable feel और महौल देते हैं मेरी तरफ से padman को धाई स्टार दोस्तों अगर आपको ये review पसंद आया तो हमें subscribe करें हमें thumbs up दें और अपने दोस्तों के साथ share करें अगर आप अपना feedback देना चाहते हैं तो comment के जरीए अपना feedback जरूर दें अगली वीडियो में किसी और film का review लेके फिर हाजर होंगा तब तक के लिए good bye